प्यारे बच्चों, जय हिंद। छठी से आठवीं के पठन अभियान में आज हम बात करेंगे अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस की। क्या आप जानते हैं कि आज का दिन बहुत ख़ास है, क्योंकि हर वर्ष 21 फरवरी पूरी दुनिया में अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस के रूप में मनाया जाता है। आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि मातृभाषा आखिर क्या है? क्योंकि इंसान का सबसे गहरा रिश्ता माँ के साथ होता है। अगर माँ इंसान को जन्म देती है तो भाषा उसे ज़िंदगी के अर्थ बताती है, जीने का ढंग समझाती है। इतने गहरे संबंध के कारण ही इंसान ने भाषा का रिश्ता माँ से जोड़ा। मातृभाषा अपने माता-पिता और परिवार के अन्य लोगों द्वारा घर में बोली जाने वाली भाषा होती है, जिसे सुनते हुए हम बड़े होते हैं और अपने घर या आस पड़ोस में उसका प्रयोग करते हैं। मातृभाषा के प्रयोग से हम एक जुड़ाव और अपनेपन का अनुभव कर पाते हैं और आसानी से अपनी बात कह पाते हैं। बच्चों, आप सबकी भी कोई ना कोई मातृभाषा अवश्य होगी और वह आपको सुनने और बोलने में अच्छी भी लगती होगी। तो आइए हम इसी विषय पर निम्नलिखित गतिविधियों को करते हैं। आपने देखा कि यहाँ चित्र में मैडम ब्लैक बोर्ड के पास खड़ी हैं और क्लास में बहुत से बच्चे बैठे हैं। बच्चों, भारत विविधताओं का देश तो है ही, इसमें विभिन्न धर्म जाति के लोग रहते हैं मिलजुल कर एक परिवार के रूप में। तो विभिन्न बोली और भाषाएं भी हैं, तो सभी की भाषा अपनी अपनी बोली उनके लिए सबसे ज़्यादा प्रिय होती है। वो घर में उसी भाषा में बात करते हैं। देखिए, यहाँ अध्यापिका कह रही है कि बच्चों, सीढ़ी को आपकी मातृभाषा में क्या कहते हैं? तो एक बच्ची कहती है, मैडम मेरी मातृभाषा उर्दू में जीना कहते हैं। दूसरा बच्चा कहता है कि मेरी मातृभाषा पंजाबी में इसे पौड़ी कहते हैं। और तीसरा बच्चा कहता है कि बंगाली में इसे मई कहते हैं। और चौथा बच्चा कहता है कि मेरी गढ़वाली भाषा में इसे पैड़ी कहते हैं। तो देखा आपने, सीढ़ी को अलग-अलग बोली और भाषाओं में अलग-अलग नाम से पुकारा जाता है। तो चलिए हम ये गतिविधि करते हैं। पहली गतिविधि है कि ये बताना है आपको आपकी मातृभाषा क्या है। अपने माता-पिता या घर के सदस्यों से पूछकर अपनी मातृभाषा में आने वाले किन्हीं पांच शब्दों को लिखिए। गतिविधि दो, नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं और आपको बताना है कि आपकी मातृभाषा में इसे क्या कहते हैं। जैसे दरवाजे को पंजाबी में बुहा कहते हैं, गुब्बारा पतंग, रजाई, चटाई, टोकरी। ये बताइए आपकी मातृभाषा में आप लोग इसे क्या कहते हैं? गतिविधि तीन, कि आप अपने माता-पिता या घर के सदस्यों की सहायता लेकर अपनी मातृभाषा में प्रचलित किसी एक लोकगीत को तैयार कीजिए और उसे अपनी कक्षा में सुनाइए। तो बच्चों, मातृभाषा दिवस इक्कीस फरवरी को आप अपने विद्यालय में ज़रूर मना रहे होंगे। अपनी अपनी भाषा पर गर्व महसूस कीजिए। धन्यवाद।